नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो लोग अपने मोबाइल में पता नहीं कितने लॉक लगा के रखते हैं, फिंगरप्रिंट वाला लॉक, पैटर्न वाला लॉक, फेस अनलॉक वाला लॉक, लेकिन सिम में लॉक नहीं लगाते हैं। ज़्यादातर लोग सिम में लॉक नहीं लगाते हैं, ओनली फ़ोन में लॉक जो है रखते हैं। तो ये बहुत बड़ी गलती कर रहे हो आप। फ़ोन से ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है SIM card. अगर आप कोई भी यूपीआई वॉलेट चलाते हो, फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम, कुछ भी पे आप चलाते हो तो सिम ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है। आपको पता है कि सारे ट्रांजैक्शन आपकी सिम के ज़रिए हो जाते हैं। तो आज के समय हमें फ़ोन के साथ साथ अपने SIM card को भी सुरक्षित रखना बहुत ज़रूरी है। फ़ोन में आप सिक्योरिटी लॉक लगाते हो, ऐसे ही आप सिम के अंदर सिक्योरिटी लॉक लगा के रखें ताकि हमारी सिम सुरक्षित रह सके। और अगर हमारी सिम सुरक्षित रहेगी तो हमारा जो पैसा है वो भी सुरक्षित रहेगा, क्योंकि मोबाइल गुम होने पर मोबाइल हमारे लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, हमारा जो बैंक बैलेंस है वो हमारे लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो इस video में यही बताने वाला हूँ कि आप सिम पर कैसे लॉक लगाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे आपको लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दें ताकि ऐसी जानकारियाँ आपको भविष्य में मिलती रहें। तो देखिए सिम पर कैसे लॉक लगाएंगे, तो उसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो देखिए मैं आ गया हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और आज के समय पर जियो सिम ज़्यादातर लोग यूज़ करते हैं। सबसे ज़्यादा जो सिम यूज होती है वो जियो की होती है। तो आज इस video में मैं बताऊंगा कि जियो सिम पर कैसे लॉक लगाएं। तो आपको क्या करना है, माई जियो ऐप ओपन कर लेना है। अगर आपके पास माई जियो ऐप नहीं है तो आप प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर लीजिए और जिस मोबाइल नंबर पर आप लॉक लगाना चाहते हो उस मोबाइल नंबर को दे करके और इसमें आप लॉगिन हो जाइए। लॉगिन होने के बाद में आप इस तरह आपको इंटरफेस नज़र आएगा। आपको क्या करना है, ऊपर थ्री बार दिख रहा है, आपको ऊपर थ्री बार पर क्लिक करना है। यहाँ मैं मार्क कर देता हूँ, ऊपर थ्री बार पर आपको क्लिक करना है। थ्री बार पर क्लिक करने के बाद में यहाँ आपको मोबाइल नंबर दिखेगा और उसके नीचे आपको ऑप्शन नज़र आएगा प्रोफाइल एंड सेटिंग का। तो यहाँ प्रोफाइल एंड सेटिंग पर आपको क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद में एक ऑप्शन नीचे नज़र आ रहा है आपको पी यू के, आपको पी यू के पर क्लिक कर देना है। पी यू, पी यू के पर क्लिक करने के बाद में यहाँ मोटे मोटे अक्षरों में आठ अंक का पी यू के कोड आपको देखने को मिलेगा। तो मैंने ये ब्लर कर दिया है, तो आप इसको नोट कर लीजिए एक कागज़ पर। तो देखिए मैंने अपना पी यू के नंबर जो है एक कागज़ पर नोट कर लिया है। इस पी यू के नंबर को आप एक कागज़ पर नोट कर लें। इसके बाद में आपको क्या करना है, इसके बाद में आपको बिल्कुल बैक जाना है और फिर आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग में। तो मैंने सेटिंग ओपन कर ली है। सेटिंग ओपन करने के बाद में आपको फिर से जाना है सिक्योरिटी में। तो मैं यहाँ सिक्योरिटी में जाता हूँ। सिक्योरिटी में जाने के बाद में और आपको जाना है SIM card लॉक पर। तो यहाँ पर मैं SIM card लॉक पर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद में जिस सिम पर आपको लॉक लगाना है उस सिम को यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। तो मैं सिम वन पर लॉक लगाना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पर जो है सिलेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पहले से लॉक लगा हुआ है, तो मैं इसको पहले अनलॉक कर देता हूँ। तो देखिए अब यहाँ पर आपको दिख रहा है लॉक SIM card, तो यहाँ इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ लॉक SIM card यहाँ पर आपसे sim pin मांगेगा। तो आपको अपनी सिम का पिन पता ही नहीं है तो आप क्या डालोगे। तो आपको क्या करना है, तीन बार इसमें कुछ भी डाल देना है। तो मैं इसमें डाल रहा हूँ, जैसे एक दो तीन चार मैंने डाल दिया एक बार, ये सिम गलत है, फिर से तीन बार ट्राई करना है, फिर से आपको डालना है, कुछ भी डाल देना, एक दो तीन चार, फिर एक बार और ट्राई करना है, एक दो तीन चार मैंने डाल दिया है और फिर इसको मैं कर देता हूँ। अब हमारी SIM card जो है ब्लॉक हो गई है, हमारी सिम पूरी तरह से ब्लॉक हो गई है। अब यहाँ पर देखिए ये मांग रहा है enter, please enter P U K code. तो यहाँ पर जो हमने अभी पी यू के नंबर लिखा है वो यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। तो मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। इसके बाद में आपको एरो पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको न्यू पिन सेट करना है। तो मैं यहाँ पर न्यू पिन सेट कर देता हूँ। तो मैंने आ, न्यू पिन एक दो तीन चार ही सेट कर दिया है और आप अपने हिसाब से कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। अब, अब क्या होगा, आपका पिन जो है इनेबल हो चुका है और यहाँ देखिए पिन इनेबल हो चुका है आपका। अब जब भी आप आ, मोबाइल को स्विच ऑफ कर दोगे और ऑन करोगे तब आपको ये पिन डालना पड़ेगा। अगर आपने पिन गलत डाल दिया तो आपकी सिम ब्लॉक हो जाएगी। तीन बार गलत डालने पर सिम ब्लॉक होगी, तो आपको फिर से पी यू के नंबर दे करके और उसको अनब्लॉक कर सकते हैं।
इस तरह आप अपने SIM card पर पिन सेट कर सकते हैं। अगर video अच्छा लगा हो तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि ऐसी ही जानकारियाँ आपको भविष्य में मिलती रहें। अगर ये video आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें और लाइक करें। फिर मिलता हूँ किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।